महिला ने पति को झूठे मामले में फंसाने का पुलिस पर लगाया आरोप। वैश्य समाज ने किया नगरपालिका कर्मियों का सम्मान और वन अमले ने किया 53 नग अवैध सागौन चिरान जब्त। नमस्कार, Balaghat Live के इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आकाश। अब देखते हैं खबरें विस्तार से। पुलिस ने विगत दिनों नरपी निवासी नेगलाल मसराम की हत्या मामले में एक शामिल आरोपी गुलाब टेकाम को गिरफ्तार किया है, जहां उसकी गिरफ्तारी के बाद उसकी पत्नी ने मीडिया से चर्चा में अपना दर्द बयां किया है और मामले में एक नया मोड़ लाकर खड़ा कर दिया। वहीं इस मामले में पुलिस अधीक्षक अभिषेक तिवारी ने बताया कि नेगलाल की हत्या के आरोपी गुलाब टेकाम का गिरफ्तार किया गया है। उनके घर से गांजा का पौधा, बंदूक बरामद की गई है। जो गुलाब की पत्नी पुलिस पर आरोप लगा रही है वह झूठा है।
वो तो उधर से रहता था जी, उधर काम किया था वो पुलिया में।
अच्छा, उधर ही रहते थे, काम काम वाम उधर ही करते थे।
हाँ, उधर करते तो ट्रैक्टर है ना
अच्छा, तो उनको कहाँ से उठा कर ले गई पुलिस?
वहाँ देवरबेली से।
वहीं से लेकर गई। फिर आपके घर भी आई थी पुलिस?
वो हाँ हाँ, घर भी आया था।
तो घर से क्या क्या निकला आपके यहाँ से?
घर से वो तो उनने चलाया था, वो बंदूक को मंडा दिया था वो हमारा कमरे में।
अच्छा, पुलिस ने।
कौन लाए? कौन ने?
पुलिस ने।
अच्छा, और कुछ पेड़ वेड़ भी निकले थे गांजे के?
हाँ, गांजे का तो एक पेड़ रहा था जी। हाँ हाँ
एक पेड़ था आपके यहाँ? फिर कहाँ पर था?
ये हाँ
बाड़ी में पेड़ था। अच्छा, तो क्या काम वाम करते हो क्या?
नहीं, ये ऐसे देवी को चढ़ाते हैं ना अपन धोखे से तो।
अच्छा अच्छा, देव को चढ़ाते हैं।
हाँ, तो लगाए तो इतना छोटे से था इतना।
अच्छा, तो अच्छा, तो उस पर भी मामला बना दिए।
हाँ, मामला बना दिया।
अच्छा, बंदूक वाली क्या हकीकत है? बंदूक आपके यहाँ थी कि पुलिस लेकर आई थी?
पुलिस लेके आए।
पुलिस लेकर आई थी, आप क्या नहीं थी?
हाँ, नहीं
अच्छा, क्यों उठा कर ले गई ये पता है?
नहीं
नहीं पता क्यों उठा कर ले गई। तो
आपके पति को क्यों उठा के ले गए?
पुलिस क्यों ले गई आपके पति को?
कुछ मालूम नहीं है,
कुछ पता है क्यों लेकर गई पुलिस?
नहीं, पता नहीं।
नहीं पता।
पता नहीं।
हाँ।
कोरोना महामारी में योद्धा बनकर लोगों की सेवा करने वाले नगरपालिका परिषद के सभी कर्मचारियों और अधिकारियों का सोमवार को वैश्य महासम्मेलन के द्वारा सम्मान किया गया। इस दौरान वैश्य महासम्मेलन के वक्ताओं ने कहा कि बालाघाट शहर में अभी तक एक भी कोरोना पॉजिटिव मरीज नहीं पाया गया है। इसमें नगरपालिका सीएम और कलेक्टर बालाघाट ने भी सराहनीय कार्य किया है, जिससे बालाघाट शहर कोरोना मुक्त है। सम्मान समारोह में शहर के व्यापारी और अन्य गणमान्य नागरिक उपस्थित थे।
आज नगर पालिका में वैश्य महासम्मेलन बालाघाट इकाई द्वारा सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें हमारे मजदूर साथी जो लगातार 3 माह से लगातार अभी भी वो काम कर रहे हैं नगर को स्वच्छ बनाने का, और हम नगर पालिका के कर्मचारी जिनके माध्यम से शहर में विकास की गतिविधियां बहुत बढ़ गई हैं। और सबसे जो बड़ी बात बालाघाट नगर को लेके गई कि आज भी एक कोरोना का मरीज यहाँ बालाघाट में नहीं हो पाया, तो उसका सबसे बड़ा श्रेय जाता है नगर पालिका को, सीएमओ सर को, आदरणीय कलेक्टर सर को, जिनके माध्यम से बालाघाट में एक भी कोरोना पॉजिटिव नहीं आया। क्योंकि सबसे ज़्यादा जो सफाई का ख्याल, स्वच्छता का ख्याल रखा गया, उसमें योगदान जाता है नगर पालिका। तो हमारी वैश्य महासम्मेलन की जो इकाई की पूरी टीम है, हमारे जिला प्रभारी सुभाष गुप्ता जी, मैं स्वयं और हमारी जो पूरी टीम ने यहाँ काम किया, उनका आज यहाँ सम्मान समारोह में आयोजित।
मध्यप्रदेश राज्य वन विकास निगम प्रोजेक्ट लामता वन परिक्षेत्र के अंतर्गत ग्राम बरखो में सोमवार की दोपहर 12:30 बजे मुखबिर की सूचना पर वन विभाग की टीम ने अनिल पवार के घर पर छापा मारकर 53 नग सागौन चिरान जब्त कर मामला पंजीबद्ध किया है। इस संबंध में बताया गया है कि विगत कई माह से अनिल सुनील शिवप्रसाद पवार अवैध सागौन चिरान का कार्य कर रहा था, जिसकी सूचना वन विभाग को दी गई, जिस पर एक टीम गठित करते हुए चांगोटोला थाने का पुलिस बल के साथ सोमवार को छापामार कार्रवाई की गई। जिले में एक और कोरोना पॉजिटिव मरीज मिला है। जानकारी के अनुसार कटंगी तहसील के ग्राम घुनाड़ी की एक बालिका कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। इस प्रकार जिले में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़कर फिर से 6 हो गई है। सीएमएचओ डॉक्टर मनोज पांडे ने बताया कि आईसीएमआर लैब जबलपुर में गत दिवस 3 सैंपल की रिपोर्ट परीक्षण में रखी गई थी और उनकी रिपोर्ट नहीं मिली है। उन 3 सैंपल की 21 जून की शाम को रिपोर्ट प्राप्त हुई। उनमें से एक बालिका की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। कोरोना पॉजिटिव पाई गई 14 वर्षीय बालिका मुंबई थाने में आई है और उसे क्वारंटाइन सेंटर में रखा गया था। उसे उपचार के लिए dedicated Covid health centre Gaikhuri Balaghat में भर्ती करा दिया गया है। कलेक्टर दीपक आर्य की अध्यक्षता में आज राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम की समीक्षा बैठक संपन्न हुई। बैठक में जिले के समस्त अनुविभागीय अधिकारी, राजस्व, मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी, खंड चिकित्सा अधिकारी और राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के चिकित्सक उपस्थित थे। कलेक्टर आर्य ने बैठक में स्वास्थ्य अधिकारियों को निर्देशित किया कि कोरोना संकट की वर्तमान परिस्थिति में बुखार के मरीज को ऑब्जर्वेशन में रखकर उसकी निरंतर जांच करनी है। जिले के बाहर से आए लोगों को यदि होम क्वारंटीन में रखना हो तो उनके घरों में डॉक्टर्स को छोड़कर कोई बाहरी आदमी ना आए और ना ही कोई घर का आदमी बाहर जाए। यदि कोई आदमी बाहर से आया है तो उसके आने का संपूर्ण ब्यौरा लें और जांच उपरांत रिपोर्ट पॉजिटिव आती हो तो स्पेशल क्वारंटाइन किया जाए। इसी के साथ ही बुलेटिन वक्त एक छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होंगे।
हर घूंट सेहत से भरपूर, without sugar, without caffeine and with natural tea colour. Ayur Amrit herbal tea अपनाइए, जो हृदय के लिए रामबाण औषधि है। अब टी नहीं, सिर्फ आयुर अमृत हर्बल टी।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत और बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। कोरोना के संदिग्ध मरीजों के सैंपल लेने वाली टीम में डॉक्टर रंजना भूते भी शामिल हैं। डॉक्टर रंजना बताती हैं कि मैं अपने घर में सबसे छोटी बेटी हूं और एक चिकित्सक हूं। मुझे अपने बड़े भाई जो कि एक सैनिक है से देश सेवा की प्रेरणा मिलती है। इसी के परिणाम स्वरूप मैं इस वैश्विक महामारी कोविड-19 में सैंपल टीम का हिस्सा बनी हूँ और देश की सेवा में सहयोग प्रदान कर रही हूँ, जिसका मुझे गर्व है। इसी टीम का हिस्सा डॉक्टर कल्पना शेंडे भी हैं। डॉक्टर कल्पना बताती हैं कि यहाँ आने के लिए मुझे मेरे पिता ने प्रोत्साहित किया, जिसके कारण आज मैं सैंपल टीम का हिस्सा बन पाई हूँ। जिले के आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र परसवाड़ा में एक परिवार ऐसा भी है जहां एक ही परिवार के 4 बच्चे दर बदर की ठोकरें खाने को मजबूर हैं। शासन की मंशा अनुरूप गरीब आदिवासियों के लिए अनेकों योजनाएं चलाई जा रही हैं। बावजूद इसके अब भी आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र परसवाड़ा में ऐसे परिवार हैं जहां के बच्चों को 2 वक्त की रोटी तो क्या, तन ढकने के लिए कपड़ा भी नसीब नहीं हो पा रहा है। जबकि शासन द्वारा प्रतिवर्ष बैगा आदिवासियों के नाम पर बैगा ओलंपिक का आयोजन कर करोड़ों रुपए फूंक दिए जा रहे हैं, परंतु यथार्थ में उन्हीं बैगा बच्चों की देखभाल करने और उनकी सुध लेने वाला कोई नहीं है। तिरोड़ी में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर लोगों ने घर पर ही योग किया। गौरतलब है कि इस बार कोरोना संकट के चलते योग दिवस पर सामूहिक आयोजन नहीं किए गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी देशवासियों से अपील की थी कि योग दिवस पर सभी अपने घर पर योग करें। योग मनुष्य को शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक रूप से विकास करने में मदद करता है। यह मनुष्य और प्रकृति के बीच सद्भाव, स्वास्थ्य और कल्याण के लिए एकाग्र दृष्टिकोण है। योग करने से मन की शांति और शरीर को नई ऊर्जा प्राप्त होती है। देश में कोरोना महामारी के बीच जुलाई माह से प्रदेश सरकार के द्वारा सभी शिक्षण संस्थान खोलने के आदेश पूर्व में जारी किए गए हैं, जिस पर जुलाई में शहर के अलावा जिले के सभी शिक्षण संस्थान खोले जाएंगे। लेकिन आज नौनिहाल बच्चों के पालकों को इस बात का डर समाया हुआ है कि कहीं बच्चे स्कूल जाकर बीमार न हो। वहीं पालकों का यह भी कहना है कि जुलाई में बच्चों को स्कूल नहीं भेजने की भी बात कही गई है।
कहाँ पढ़ते हैं आप?
होली में।
कौन सी क्लास में?
फर्स्ट में।
अच्छा बेटा, जैसे स्कूल अभी खुलने वाला है जुलाई में, तो आप स्कूल जाएंगे कि नहीं जाएंगे?
नहीं जाएंगे, कोरोना वायरस फैल रहा है।
क्यों नहीं जाओगे? कोरोना वायरस फैला है। अच्छा, जैसे स्कूल जाएंगे, मास्क लगाएंगे तो आप पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते?
नहीं। नहीं।
नहीं पढ़ सकते।
सांस लेने में
तो आप फिर पढ़ाई कैसे करते हैं?
घर में रह के।
तो स्कूल आप नहीं जाना चाहते?
नहीं।
कोरोना वायरस ख़त्म हो जाएगा तब जाएंगे?
हाँ।
अच्छा, कौन से स्कूल में पढ़ते हैं आप?
होली
कौन सी क्लास में हैं?
थर्ड में।
अच्छा बेटा, जैसा अभी जो है स्कूल खुलने वाले हैं आप लोगों के, तो आप स्कूल जाएंगे कि नहीं जाएंगे?
नहीं जाएंगे क्योंकि कोरोना वायरस फैला है।
अच्छा, जैसे मान लीजिए मास्क पहन के आपको जाना है या पढ़ाई करना है तो क्या दिक्कत आएगी?
सांस लेने में तकलीफ होगी।
सांस लेने में तकलीफ होगी। तो स्कूल आप जाना नहीं चाहते हैं?
नहीं।
तो घर में पढ़ाई करते हैं कि नहीं?
हाँ करते हैं।
अच्छा, कोरोना वायरस ख़त्म होगा तब स्कूल जाएंगे आप?
हाँ।
अभी जो वर्तमान में जो सरकार जुलाई में स्कूल खोलने वाली है, तो अभी जो वर्तमान परिस्थिति है, कोरोना संक्रमण चल रहा है, तो मैं तो यही कहना चाहूँगा कि जो है अभी स्कूल ना खोला जाए, क्योंकि बच्चे अगर स्कूल जाते हैं तो उनमें संक्रमण के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। और मैं तो यही कहना चाहूँगा कि शिक्षा विभाग से कि स्कूल खोलें, लेकिन पूरे एहतियात के तौर पर, खासकर छोटे बच्चों के स्कूल तो अभी नहीं खोलना चाहिए। जिस प्रकार की परिस्थिति बनी है उस हिसाब से बड़े बच्चों को सोशल डिस्टेंसिंग के तहत शिक्षा दी जा सकती है, लेकिन जो ऑनलाइन शिक्षा दी जा रही है वह भी अभी वर्तमान परिस्थिति को देखते हुए बेहतर है।
बुलेटिन वक्त चला एक और छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होंगे।
हर घूंट सेहत से भरपूर, without sugar, without caffeine and with natural tea colour. Ayur Amrit herbal tea अपनाइए, जो हृदय के लिए रामबाण औषधि है। अब टी नहीं, सिर्फ आयुर अमृत हर्बल टी।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत और बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। बाल्यकाल सूर्यग्रहण की व्याख्या ज्योतिष और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण थी। इसे आस्था और श्रद्धा से भरपूर करने का नजारा उस समय दिखा जब शहर के मोतीनगर में एक नागरिक के घर पर लगे सूरन के फूल में भगवान गणेश की आकृति दृष्टिगोचर हुई। बालाघाट के पीजी कॉलेज में गणित के प्रोफेसर RK Sonawane उस समय आश्चर्यचकित रह गए जब उन्होंने घर के पीछे मैदान में लगे सूरन के फूल में भगवान गणेश की आकृति देखी।
सर, ये जो आपके यहाँ सूरन के फूल में गणेश जी की आकृति हो रही है, ये आपने कब देखा था?
ये मैंने आज सुबह ही देखा। जी।
सर, ऐसे इस तरह से आपके यहाँ पहले कभी इस तरह से देखा है आप?
नहीं, इस तरह से तो पहले कभी नहीं, ये पहली बार है कि सूरन के फूल में जो है गणेश जी की आकृति हमें दिखाई दी।
इसको किस दृष्टि से देखते हैं सर आप, जैसे आज सूर्य ग्रहण भी था?
मैं तो इस दृष्टि से देखता हूँ कि प्रभु गणेश की कृपा हर समय बनी रहती है, बस यही।
जिले के चांगोटोला थाना के गंगोरिया ग्राम में चौधरी परिवार में खेत की मेड़ में जाने को लेकर खूनी संघर्ष हो गया। जयराम चौधरी के उपचार के दौरान मौत हो गई, जबकि उसके पुत्र की हालत गंभीर है। बताया जा रहा है कि पिता पुत्र पर हमला करने वाले आरोपी मृतक के भाई राजाराम चौधरी और उसके दो बेटे विनोद चौधरी और प्रमोद चौधरी ने कुल्हाड़ी और फावड़े से मृतक के ऊपर वार किया और अपने पिता को बचाने आए बेटे को भी आरोपियों ने हमला कर घायल कर दिया। पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
वही सर, वो लोग खेत में थे उनके, और मैं अपने खेत नांगर जोतने जा रहा था 4 बजे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो गाली गलौच मेरे को भी किया सर, भयंकर गाली दिया।
हम्म।
और उतने में मैं अपने खेत में उनके खेत से चले गया तो मेरे पीछे दौड़ा वो।
हम्म।
मैं अपने खेत में जीवाड़ी वाड़ी रखा और मेरा बाबूजी उधर से आ रहा था तो उस पर दौड़े।
हम्म।
तो मैं बाबूजी को बचाने गया साहब, तो मेरा बाबूजी का एक ही लठ मारे तो पैर तोड़ दिया।
हम्म।
उसके बाद में दे मारे दो मारे मेरे को मारे।
हम्म।
और फिर जैसे गांव वाले बचाने आते थे, एक दो लोग दौड़े, करीब में था घर, उनके पे भी तीनों बाप बेटा दौड़ते थे मार के।
हम्म। हम्म।
और फिर मैं एक आदमी ने पकड़ रखा उसको और मैं भागा, और मेरे बाबूजी को सर रोड पे जाके लौट के भी आके मारे उन लोगों ने।
अच्छा, तो क्या कारण क्या था मारा पीटी करने का?
कारण वही सर कि हमारी बंदी से मत जाओ तुम, तुम्हारी कोई रास्ता नहीं है।
अच्छा।
मैंने कहा कहाँ से जाएंगे, क्योंकि सब एक ही परिवार है तो खेती वहीं से ज़्यादा आना होता था ऐसा।
हाँ। हम्म। हम्म।
ऐसा हुआ सर।
जिले में निवासरत अति पिछड़ी जनजाति आदिवासी बैगाओं की आवश्यकताओं की पूर्ति प्रबुद्ध तथागत फाउंडेशन बोरी की टीम संरक्षक मुकेश मेश्राम कमिश्नर लखनऊ के मार्गदर्शन में करते आ रही है। इसी कड़ी में अध्यक्ष रमेश मेश्राम के निर्देशन में 21 जून को फाउंडेशन की टीम लांजी विकासखंड बाहुल्य ग्राम नरपी, सतोना, बरगोड़, चिकलोना, मलकुआ पहुंचकर 50 नग किट प्रदान की गई। आज ग्राम अट्टा टोला में भाजपा नेत्री रंजना वैद्य के द्वारा ग्रामीणों की समस्याओं पर उनके निवास स्थान में पहुंचकर उनके मकानों के पट्टे बनवाकर वितरित किए गए, जिसके कारण आज लोगों में खुशी का माहौल बना हुआ है। आज के इस युग में जिले के नक्सल प्रभावित वनांचल क्षेत्रों में रहने वाले बैगा आदिवासी आज भी सूरज की पहली किरण के साथ नई उम्मीद की तलाश में घर से निकलते हैं, तो वहीं शाम डूबते ही किरण के साथ अंधेरे के काल कोठरी में डुबक जाते हैं। इन आदिवासियों की बुनियादी सुविधाओं के निराकरण के लिए जिला प्रशासन द्वारा अथक प्रयास किया जा रहा है, बावजूद उसके सुविधाएं नहीं मिल रही हैं। सड़क, बिजली, पानी, स्वास्थ्य जैसी बुनियादी सुविधाओं की समस्या इनकी कोख से ही जन्मी हो, इस तरह की तमाम जानकारी इनको क्षेत्रों में दौरे के समय मिलती है। हालांकि यह कटु सत्य है कि अनेक क्षेत्रों को पुल पुलियों और सड़कों से जोड़ दिया गया, लेकिन बिजली, पानी और स्वास्थ्य की समस्या अभी भी बनी हुई है। इस बुलेटिन फिलहाल इतना ही। नमस्कार।